हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी के लिए CISF यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की जॉब प्रोफाइल के बारे में जानकारी लेके आया हूं। यहां पर CISF कांस्टेबल को कितनी सैलरी मिलती है, यहां पर पोस्टिंग किस लोकेशन में आपकी करी जाएगी और कितने घंटे की ड्यूटी यहां पर करी जाती है, प्रमोशन कैसे किया जाता है, सारी जानकारी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखना और आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही जानकारी आगे भी लेके आता रहूँगा। CISF कांस्टेबल की पोस्टिंग के बारे में बात कर लेते हैं कि यहाँ पर पोस्टिंग कहाँ कहाँ पर करी जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, airport, sea port, Delhi metro, ISRO, nuclear power plant, thermal power plant, heritage monument जैसे कि ताजमहल, कुतुब मीनार, जो जो फेमस फेमस जगह है वहाँ पर पोस्टिंग करी जाएगी। स्टील कंपनी में पोस्टिंग करी जा सकती है और सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसेज जो गवर्नमेंट्स की जो बिल्डिंग्स होती है वहाँ पर भी आपकी पोस्टिंग करी जा सकती है। अब बात कर लेते हैं फैसिलिटी की कि यहाँ पर CISF कांस्टेबल को क्या-क्या फैसिलिटी दी जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं मेडिकल फैसिलिटी और कैंटीन फैसिलिटी तो सभी टाइप की फोर्सेस को यहाँ पर दी जाती है, लेकिन सबसे बड़ा रोल आता है ड्यूटी टाइम में। यहाँ पर केवल आठ घंटे की ड्यूटी आपको करनी होती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि आपको केवल आठ घंटे की ड्यूटी करनी होती है। और यहाँ पर डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम भी लिए जाते हैं जिनके द्वारा आपका प्रमोशन भी किया जाएगा। आगे की फैसिलिटीज़ पे चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तेरह महीने की सैलरी दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बारह महीने की नहीं बल्कि तेरह महीने की सैलरी दी जाएगी। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि यहाँ पर हॉलीडेज़ कम मिलती है। पर यहाँ पर सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप अपनी फैमिली के साथ रह सकते हैं। जी हाँ, जहाँ पर भी आपकी पोस्टिंग करी जाएगी वहाँ पर आप अपनी फैमिली के साथ रह सकते हैं। बात करें सैलरी की तो दोस्तों यहाँ पर सैलरी चेंज होती रहती है, लेकिन लेवल फोर की सैलरी की बात करें तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार तक मंथली सैलरी दी जाती है और ग्रेड पे भी यहाँ पर दिया जाएगा जो कि चौबीस सौ रुपये मंथली रखा गया है। अलाउंस भी यहाँ पर दिया जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं स्पेशल ड्यूटी अलाउंस यहाँ पर टेन परसेंट ऑफ बेसिक पे का, यानी जो आपकी सैलरी है उसका टेन परसेंट यहाँ पर दिया जाएगा। यहाँ पर ड्रेस अलाउंस भी दिया जाएगा जो कि दस हज़ार रुपये पर ईयर, यानी एक साल का यहाँ पर दस हज़ार रुपये ड्रेस अलाउंस दिया जाएगा। चिल्ड्रन एजुकेशन के लिए भी सत्ताईस हज़ार रुपये पर ईयर दिए जाएंगे अप टू टू चाइल्ड के लिए, यानी दो बच्चों तक के लिए। हॉस्टल सब्सिडी की बात करें तो यहाँ पर इक्कीस हज़ार रुपये पर ईयर दिए जाएंगे। यदि आपका बच्चा बाहर हॉस्टल में पढ़ाई कर रहा है तो वहाँ पर भी इक्कीस हज़ार रुपये यहाँ पर आपको अलाउंस दिया जाएगा। ये भी एलिजिबल है अप टू दो बच्चों के लिए। प्रेसिडेंट मेडल यदि आप प्राप्त होता है, यदि आपको मिलता है तो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे और यदि आपको पुलिस मेडल प्राप्त होता है तो यहाँ पर दो हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे।
बात करते हैं यहाँ पर प्रमोशन की, तो यहाँ पर दो तरीके से प्रमोशन किया जाएगा। पहला है डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम के ज़रिए और दूसरा है एक्सपीरियंस बेस्ड पर। बात करते हैं डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम की, तो इसमें ज्वाइनिंग के चार साल बाद आपका डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम लिया जाएगा और उसके बेसिस पर ही यहाँ पर प्रमोशन दिया जाएगा। और यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो आपकी प्रमोशन में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट दी जाएगी। बात करें एक्सपीरियंस बेस्ड प्रमोशन की, तो यहाँ पर प्रमोशन के बाद एएसआई या फिर सब इंस्पेक्टर की पोस्ट आपको दी जाएगी। तो दोस्तों ये रही सारी जानकारी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मैं आगे भी ऐसे ही जानकारी आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा।